बिस्मिल्ला इरह्मान इरहीम अस्सलाम अलेकुम मैं हूँ अनम मजीद टाइटेनियम एजनसी से आज हम बात करेंगे इतहार टाउन फेस टू की जैसा कि आपको मालूम है इतहार टाउन फेस टू जिया बगार रोड पे वाक्या है इसको तीन बेसिक में रोड जो है वो टच तू में किन लोगों को प्लोट लेना चाहिए और किन लोगों को फिल्याल उसकी तरफ मूब नहीं करना चाहिए तो आखिर क्या वज़ा है कि इतहार टाउन फेस टू में अभी तक प्लोटिंग नहीं हुई और ओंग इस प्लोट अवेलिबल नहीं है वहाँ पे अभी तक residents जो है वो available नहीं है इतहार टाउन की तरफ से अभी तक कोई भी amenities में schools, hospitals और commercial प्रोवाइड नहीं किये गए तो जो लोग फौरी घर बनाने की तरफ जा रहे हैं उनके लिए इतहार टाउन अभी फिलहाल suitable नहीं है कि वो फौरी वहाँ पे possession ले की अपना घर start कर दें क्योंकि after 6 months इतहार टाउन की बैलोटिंग complete होगी और फिर society आगे फर्दर residential की तरफ move करेगी अब हम बात करेंगे कि किन लोगों को इतहार टाउन phase 2 की तरफ move करना चाहिए या किन के लिए इतहार टाउन phase 2 जो है वो बहुत ही beneficial होगा तो वो लोग जो के investment करना चाहरे है इतहार टाउन phase 2 जो है उनके लिए बहुत ही फाइदमन्द है क्योंकि एक तो इसके installment जो है वो बहुत long term नहीं है short term installments है इनकी two year plan है यानि after two year उनको जो है possession मिल जाएगी उनको proper जो है उनके on ground plots available होंगे और वो अपना घर बना सकते हैं अगर वो saving करना चाहरे हैं तो भी इतहार टाउन phase 2 उनके लिए बहुत ही beneficial है इतहार टाउन phase 2 की files available है और इतहार टाउन जो है वो LDA approved है इसके NOC clear है तो society जो है वो बिलकुल secure है इन फैक्ट इस society का जो land है वो भी इनके अपने नाम पे है इतहार टाउन phase 2 की surrounding में आपको बहुत ज़्यदा famous societies मिलेंगी जिसमें सारी amenities जो हैं वो provided हैं इसके इलावा आपको इसके surrounding में बहुत ही famous university जैसे के Lahore University, Comset University, Beacon House University जैसे facilities भी available होंगी तो जो लोग इतहार टाउन phase 2 के लिए interested हैं वो अभी मेरे दिये गए नंबर पे contact करें अपनी file book करवाएं और अपना profit जो है वो secure करें Thank you so much